नमस्कार दोस्तों, अगर आप भी पंचायत भर्ती का इंतज़ार कर रहे थे तो आपका इंतज़ार खत्म हुआ, क्योंकि दोस्तों ग्राम पंचायत की एक शानदार भर्ती निकली है कई ज़्यादा पदों पर, और वो भी दोस्तों यहाँ पर बिना परीक्षा सीधी भर्ती होगी। बेसिकली दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूँ इस वीडियोस के माध्यम से, अगर दोस्तों आप भी यहाँ पर ग्राम पंचायत भर्ती का इंतज़ार कर रहे थे तो दोस्तों ग्राम पंचायत की इस पोस्ट पर बिना परीक्षा सीधी भर्ती के तौर पर आप जो यहाँ पर नौकरी ले सकते हैं। बेसिकली आज के इस वीडियो में मैं आपको यहाँ पर ग्राम पंचायत भर्ती के बारे में बताने जा रहा हूँ, और बेसिकली बात यह है कि यहाँ पर पद बहुत ज़्यादा है, सैलरी भी बहुत अच्छी खासी है। यानी कि दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं जिस भर्ती की बात करने जा रहा हूँ वो भर्ती कहने का मतलब एक शानदार भर्ती है। और अगर दोस्तों आप भी यहाँ पर इस तरह की भर्तियों में आवेदन करना चाहते हैं तो दोस्तों आज के इस वीडियो में आप एंड तक बने रहिएगा। आज के इस वीडियो में आप नज़र जमा के वीडियो को एंड तक देखते रहिएगा, ठीक है। और साथ ही आज के इस वीडियो को बनाते वक्त मेरा एक ही मकसद एंड एक ही विज़न है कि जो भी भाई इस वीडियो को टाइम निकाल कर पूरा का पूरा देखेगा ना, वाकई के अंदर यहाँ पर दोस्तों ग्राम पंचायत की इस भर्ती के बारे में बेसिक से बेसिक इन्फॉर्मेशन जो है वो यहाँ पर जान पाएगा। इसी के साथ दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको यहाँ पर ग्राम पंचायत भर्ती की एकदम शानदार जानकारी, जैसे कि दोस्तों ग्राम पंचायत भर्ती क्या है, ग्राम पंचायत भर्ती में अलग-अलग प्रकार की पोस्टें कितनी हैं, ग्राम पंचायत भर्ती में योग्यता क्या होनी चाहिए, ग्राम पंचायत भर्ती के अंदर दस्तावेज कौन-कौन से होने चाहिए, ग्राम पंचायत भर्ती की एज लिमिट क्या है, ग्राम पंचायत भर्ती में यहाँ पर कौन-कौन सी पोस्टों पर कितनी कितनी सैलरी रहेगी। इसके अलावा दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको सारी की सारी जानकारी जो ग्राम पंचायत भर्ती के अंडर में आती है वो सारी की सारी इन्फॉर्मेशन आज के इस वीडियो के माध्यम से आपको देने वाला हूं। अगर भाइयों आप भी हमारे चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल के आइकॉन को भी प्रेस कर लेना, ताकि दोस्तों आपको भी इस तरह की जानकारी सबसे पहले मिल पाए, इस तरह की जानकारी आप जो है यहाँ पर सबसे पहले जान पाओ। और एक बात दोस्तों और है कि अगर दोस्तों आप भी यहाँ पर इस तरह की ग्राम पंचायत भर्तियों में आवेदन करना चाहते हैं तो दोस्तों आप जो है यहाँ पर इस वीडियो को पूरा का पूरा देखना, तभी दोस्तों आप एक एक प्रोसेस सीख पाएंगे और इस तरह की भर्तियों की जानकारी भी ढंग से ले पाएंगे। साथ ही दोस्तों मैं आपको यहाँ पर यह भी बताऊंगा कि ग्राम पंचायत भर्ती में कौन सा फॉर्म आता है, ऑफलाइन और ऑनलाइन दोनों माध्यम में मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से बताऊंगा। और हाँ, अगर आप अदर राज्य से जैसे उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, तेलंगाना, अदर राज्यों से भी इस वीडियो को देख रहे हैं ना, तो दोस्तों आज के इस वीडियोस के माध्यम से मैं आपको ग्राम पंचायत भर्ती की एकदम शानदार जानकारी और इन्फॉर्मेशन देने वाला हूं, जिससे कि आप वाकई के अंदर यहां पर ग्राम पंचायत भर्ती के बारे में एकदम ढंग से यहां पर जान पाएंगे। तो चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आपको सारी की सारी जानकारी कंप्लीटली यहाँ पर बताते हैं। अब दोस्तों हम बात कर रहे हैं ग्राम पंचायत भर्ती की। बेसिकली दोस्तों जो ग्राम पंचायत भर्ती है ना, उसके अंदर यहाँ पर हम आवेदन की सबसे पहले बात करेंगे। देखिए दोस्तों यहाँ पर ये जो ग्राम पंचायत भर्ती ये बड़ी भर्ती है, बेसिकली अलग-अलग राज्यों की है, लेकिन दोस्तों ये एक बहुत ही बड़ी भर्ती है। हालाँकि दोस्तों हर ग्राम पंचायत में कहने का मतलब छह पोस्टें होती ही होती है, ठीक है। तो कहने का मतलब है कि एक बहुत बड़ी भर्ती है। अब दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा यहाँ पर जो आपका वेतन है ना इस भर्ती के अंदर, वो यहाँ पर कितना रहेगा उसके बारे में बात करेंगे। तो दोस्तों देखिए, अगर हम वेतन की बात करें तो यहाँ पर ग्राम पंचायत भर्ती के अंदर जो वेतन है वो यहाँ पर अलग-अलग प्रकार का रहता है। हालांकि यहाँ पर अड़तालीस हज़ार रुपये महीना लिखा हुआ नजर आ रहा है, लेकिन दोस्तों ये बड़ी पोस्ट का है। बेसिकली अगर आप ग्राम सेवक बनना चाहते हैं तो लंबे टाइम में आप कहने का मतलब आपको इतना पैसा मिलेगा, लंबे टाइम तक रहोगे तो, ठीक है। तो ये तो यहाँ पर वेतन की बात आ गई। लेकिन दोस्तों अगर आप मान लेते हैं ग्राम सहायक बन जाते हैं, ठीक है, तो दोस्तों ग्राम सहायक की सैलरी कितनी होती है? तकरीबन बीस पंद्रह इस तरह से, पंद्रह हज़ार रुपये के अराउंड, पंद्रह हज़ार या बीस हज़ार रुपये के अराउंड या भी पच्चीस हज़ार रुपये के अराउंड यहाँ पर ग्राम सेवक कहने का मतलब ग्राम सहायक की सैलरी होती है। अगर दोस्तों आप ग्राम सचिव बनना चाहते हैं तो दोस्तों ग्राम सचिव की भी सैलरी कुछ इस तरीके से ही होती है। लेकिन दोस्तों अगर आप ग्राम सेवक बनना चाहते हो ना तो दोस्तों आपकी यहाँ पर अड़तालीस हज़ार रुपये के राउंड मोटे तौर पे अगर आप कहने का मतलब आपका कहने का मतलब दो या तीन चार साल हो गई तो तब से मिलना स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों आप यहाँ पर समझ चुके हैं कि यहाँ पर जो ग्राम पंचायत भर्ती है उसकी बड़ी पोस्ट की सैलरी कितनी है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इतनी सैलरी यहाँ पर होती है। अब दोस्तों बात करते हैं यहाँ पर योग्यता की। बेसिकली कुछ लोग यहाँ पर योग्यता के बारे में जानना चाहते हैं, लेकिन दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा हर भर्ती के अंदर योग्यता तो मैटर करती है। बेसिकली अगर आप दसवीं पास हो या दोस्तों बारहवीं पास हो या कहने का मतलब आठवीं पास हो, योग्यता तो आपके पास होनी चाहिए। देखिए दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि आपकी न्यूनतम योग्यता आठवीं पास होनी चाहिए। अगर आप सहायक जैसी, ठीक है, ग्राम सहायक जैसी पोस्ट पर नौकरी करना चाहते हो तो आठवीं पास आप होने चाहिए। लेकिन दोस्तों अगर आप ग्राम सेवक बनना चाहते हैं तो दोस्तों बारहवीं पास के साथ साथ आपका ग्रेजुएशन कंप्लीट होना चाहिए, तभी दोस्तों आप इस तरह की भर्ती में आवेदन कर पाओगे। लेकिन दोस्तों अगर आप ग्राम सहायक ही बनना चाहते हो ना तो दोस्तों आप आठवीं पास है तो आराम से इस तरह की भर्ती में आवेदन कर पाएंगे, ठीक है ना। अब दोस्तों आगे की बात करें, आगे की बात यह है, बेसिकली यहाँ पर देखिए तीन प्रकार की पोस्ट मैंने कहा आपको, ग्राम सहायक, ग्राम सचिव और ग्राम सेवक, ठीक है। अब दोस्तों ये तीन प्रकार की पोस्ट है। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए इसमें महिला और पुरुष दोनों आवेदन कर सकते हैं और वेतन यहाँ पर अड़तालीस हज़ार रुपये मैंने पहले कहा वो, योग्यता आपकी आठवीं दसवीं और बारहवीं पास। और दोस्तों बिना परीक्षा सीधे मेरिट के आधार पर आपका अगर आप सहायक बनना चाहते हो, एक बढ़िया बात बताऊं आपको, अगर दोस्तों आप भी यहाँ पर इस तरह की भर्ती में आवेदन करना चाहते हो और बिना परीक्षा नौकरी लेना चाहते हो तो दोस्तों ग्राम पंचायत के अंदर एक ग्राम सहायक होता है, ग्राम सहायक की पोस्ट होती है और जिसमें एक होता है स्थायी और एक होता है अस्थायी। अगर दोस्तों आप यहाँ पर बिना परीक्षा नौकरी लेना चाहते हो तो अस्थायी ग्राम सहायक वाली भर्ती में आप आवेदन करिएगा, आप अपनी ग्राम पंचायत के अंदर अच्छे से नौकरी ले पाएंगे।
ठीक है, इतनी बात आप समझ गए होंगे। अब दोस्तों बात करते हैं आगे की। आगे की बात यह है कि यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा कि भारत की सभी ग्राम पंचायतों में, जैसे मान लो अलग-अलग जो ग्राम पंचायत, जैसे मान लेते हैं आपकी गांव की ही ग्राम पंचायत है, उसकी बात करें तो ग्राम पंचायत में दो ग्राम सहायक होते हैं, दो ग्राम सचिव होते हैं, तीन ग्राम सेवक होते हैं। हालांकि दोस्तों यहाँ पर अलग-अलग ग्राम पंचायतों में एक ग्राम सेवक ही नियुक्त किया जाता है, लेकिन मैं आपको बताना चाहूँगा कई बड़ी-बड़ी ग्राम पंचायतें होती है जहाँ पर तीन ग्राम सेवक होते हैं, दो ग्राम सचिव होते हैं और दो ग्राम सहायक होते हैं। ठीक है, इतना आप कंप्लीटली यहाँ पर समझ चुके हैं। अब दोस्तों बात करते हैं पोस्ट की डिटेल की। पोस्ट की डिटेल की बात करें तो दोस्तों देखिए, हर ग्राम पंचायत के अंदर दो ग्राम सहायक होते हैं, दो ग्राम सचिव होते हैं, दो ग्राम सेवक होते हैं। ठीक है, इतना आप समझ गए। और दोस्तों एक और बात, शैक्षणिक योग्यता की बात करें दोस्तों तो यहाँ पर देखिए शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो अगर आप ग्राम सहायक बनना चाहते हैं ना तो दोस्तों आपकी शैक्षणिक योग्यता होनी चाहिए आठवीं पास। अगर आप ग्राम सचिव बनना चाहते हैं ना तो दोस्तों आपकी योग्यता होनी चाहिए दसवीं पास। और अगर आप ग्राम सेवक बनना चाहते हैं ना तो दोस्तों आपकी योग्यता होनी चाहिए बारहवीं पास। ये दोस्तों आपकी योग्यता यहाँ पर होनी चाहिए। योग्यता के बारे में हमने डिस्कस कर लिया, योग्यता के बारे में हमने जान लिया। अब दोस्तों बात करते हैं यहाँ पर देखिए, अगर आप आवेदन करना चाहते हो तो महिला और पुरुष दोनों आवेदन कर सकेंगे। आठवीं और दसवीं और बारहवीं पास होने चाहिए। एज लिमिट की बात करते हैं, यहाँ पर अलग-अलग एज लिमिट है। जैसे कि अगर आप ग्राम सहायक बनना चाहते हो तो अठारह से पैंतीस, ग्राम सचिव अठारह से अड़तीस, ग्राम सेवक अठारह से चालीस, ठीक है, इतनी आपकी एज होनी चाहिए। ठीक है, और दोस्तों एक और बात, सभी पदों में महिलाओं और एसटी और एससी और ओबीसी अभ्यर्थियों के लिए पाँच साल की आपको छूट दी जाएगी। पाँच साल का छूट का प्रावधान आपको यहाँ पर दिया जाएगा। अब दोस्तों बात करते हैं यहाँ पर वेतन की। बेसिकली अगर आप इस तरह की भर्ती में आवेदन करना चाहते हो तो ग्राम सहायक की बाईस हज़ार रुपये ग्राउंड होती है, ग्राम सचिव की अट्ठाईस हज़ार रुपये, ग्राम सेवक की बत्तीस हज़ार रुपये। ठीक है, तो यहाँ पर ये सैलरी बढ़ सकती है, ये भी बढ़ सकती है, अलग-अलग बढ़ती रहती है अलग-अलग टाइम पीरियड में। आवेदन शुल्क की बात कर तो दोस्तों देखिए, आवेदन शुल्क जो है अलग-अलग राज्यों में अलग-अलग हो सकता है, इसमें इसका मैं कुछ नहीं कह सकता। हालांकि जनरल की जनरली बात करें तो एक सौ पचास रुपये जनरल कैटेगरीज का होता है, S C S T O B C इनका नहीं होता है। ठीक है, ऐसा यहाँ पर लिखा नजर आ रहा है, लेकिन मैं यहाँ पर दावे के साथ नहीं कह रहा कि यहाँ पर आपके जिले में आपकी जो ग्राम पंचायत है, आपके राज्य में आपकी ग्राम पंचायत है, उसके अंदर यहाँ पर कितनी कहने का मतलब आवेदन शुल्क लिया जाएगा उसके बारे में आपको पूर्णतः नहीं कह सकता यहाँ पर। अब दोस्तों एक और चीज़, जैसे कि दोस्तों अगर आप आवेदन करना चाहते हो इस तरह की भर्ती में तो आवेदन कैसे करना है।
अब दोस्तों आवेदन करने के लिए क्या करना है, हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन के अंदर हमने टेलीग्राम का लिंक दिया है, उस लिंक पर आप विजिट करिए, टेलीग्राम को ज्वाइन करिए। वहां पर दोस्तों आपको ग्राम पंचायत की भर्ती के बारे में बेसिक से बेसिक इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। ग्राम पंचायत में, ग्राम पंचायत की भर्ती में फॉर्म भरने की जानकारी भी वहां पर मिल जाएगी। आप वहां से, वहां पर जुड़ जाइएगा और जुड़ के कहने का मतलब रहिए वहां कुछ दिन, ठीक है, वहां पर आपको अपडेट्स मिल जाएगी, ठीक है। जो भी भर्ती आई, जिस राज्य की भर्ती आई, उसकी जानकारी आपको सबसे पहले वहां मिल जाएगी। आप टेलीग्राम चैनल ज़रूर ज्वाइन करिएगा, ठीक है। तो ऐसे में ये कुछ ऐसा फंडा था, यहाँ पर आप जानकारी जान गए, फॉर्म भरने।